आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello everyone, question है Immunoglobulin's are produced by. तो हमसे पूछा गया है कि Immunoglobulin's कौन सी सेल्स प्रोड्यूस करती हैं। तो Immunoglobulin's को हम एंटीबॉडीज भी बोलते हैं। तो एंटीबॉडीज कौन प्रोड्यूस करता है? एंटीबॉडीज लिम्फोसाइट्स प्रोड्यूस करते हैं। And more specifically, more specifically अगर हम बोलेंगे तो B lymphocytes, B lymphocytes, sorry it is lymphocytes, जो बी लिम्फोसाइट्स हैं वो प्रोड्यूस करती हैं एंटीबॉडीज को। एंड दो तरह की लिम्फोसाइट्स होती हैं, एक तो बी लिम्फोसाइट एंड एक टी लिम्फोसाइट। लेकिन जो टी लिम्फोसाइट्स हैं वो हेल्प करती हैं एंटीबॉडीज की प्रोडक्शन में, लेकिन जो टी लिम्फोसाइट्स हैं वो प्रोड्यूस नहीं करती हैं एंटीबॉडीज को। जो लिम्फोसाइट्स हैं इनकी फॉर्मेशन होती है कहाँ पे? लिम्फॉइड ऑर्गन्स में। अब ये जो लिम्फॉइड ऑर्गन्स हैं इसमें प्राइमरी लिम्फॉइड ऑर्गन है that is bone marrow and another one is thymus. तो यहाँ पे इमेच्योर लिम्फोसाइट्स जो हैं वो मैच्योर लिम्फोसाइट्स के अंदर कन्वर्ट होंगे। एंड लिम्फोसाइट्स दो तरह के होते हैं, B lymphocyte and T lymphocyte. ये जो बी लिम्फोसाइट हैं ये एंटीबॉडीज को प्रोड्यूस करते हैं, लेकिन अगर हम टी लिम्फोसाइट की बात करें तो वो हेल्प करते हैं बी लिम्फोसाइट्स को एंटीबॉडीज को प्रोड्यूस करने में। एंड जो एंटीबॉडीज हैं ये हमारी बॉडी को इन्फेक्शन से एंड डिजीज से इन सबसे प्रोटेक्ट करती हैं। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट वन कि lymphocytes are, lymphocytes produce antibodies, तो option one is correct.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।